Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं syed सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति जॉन मैगफुली का इकसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया? इसका सही जवाब ऑप्शन ए तंजानिया। दोस्तों आपको बता दें तंजानिया के राष्ट्रपति थे जॉन मैगफुली, उनका हाल ही में निधन हुआ है, इकसठ साल के थे वो। और जॉन मगुफुली 2015 में राष्ट्रपति के रूप में पहली बार नियुक्त हुए थे। उन्हें इसके बाद साल 2020 में दोबारा प्रेसिडेंट चुना गया। मैगुफुली को साल उन्नीस सौ पंचानबे में संसद का सदस्य चुना गया था। जॉन मैगुफुली साल 2010 में तंजानिया के मंत्री और दूसरी बार परिवहन मंत्री नियुक्त किए जाने के बाद लोकप्रियता प्राप्त उन्होंने की थी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में किसे स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी डॉक्टर हर्षवर्धन। दोस्तों आपको बता दें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री भी हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उनको स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया है। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में हर्षवर्धन जुलाई 2021 को अपना पद संभालेंगे और उनका कार्यकाल तीन वर्षों का होगा। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है जो विश्व भर के विभिन्न पक्षों के साथ मिलकर टीबी के विरुद्ध संघर्ष का अभियान चलाता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पर, लेकिन उससे पहले एक सूचना।
हमारी वेबसाइट JagranJosh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
बढ़ते हैं अगले सवाल पर। निम्न में से किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म बनाने की घोषणा करी है? इसका सही जवाब ऑप्शन डी सिंगापुर। दोस्तों आपको बता दें कि सिंगापुर एशिया में सबसे बड़ी प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जकों में से एक है। ये अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए दुनिया के सबसे बड़ा तैरता हुआ जो सौर फार्म है उसका निर्माण कर रहा है। सिंगापुर सरकार 2025 तक सौर ऊर्जा के उपयोग को चार गुना बढ़ाने का लक्ष्य लेकर बढ़ रही है, आगे चल रही है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पर। हाल ही में किस राज्य के नर्मदा जिले के केवड़िया में स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो कि साल 2018 में उद्घाटन किया गया और तब से लेकर अब तक में जहां पर जो पर्यटक देखने वाले आने वालों की जो संख्या थी वो 50 लाख से अधिक हो चुकी है। तो इसका जो सही जवाब है वो है गुजरात। इसके बारे में बहुत आप लोग ने पढ़ा भी होगा। दोस्तों आपको बताएं कि हाल ही में गुजरात के जो नर्मदा ज़िले में के केवड़िया में स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी है, जिसका उद्घाटन जो है 2018 में किया गया था, उसके बाद जो है वहाँ पर जो पर्यटक हैं उनको देखने वालों की जो संख्या है वो 50 लाख से अधिक हो चुकी है। स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण सरदार वल्लभ भाई पटेल के सम्मान में किया गया था। स्वतंत्र भारत में 560 रियासतों को एकजुट करने का श्रेय सरदार पटेल को दिया जाता है, इसलिए इस प्रतिमा का नाम स्टैचू ऑफ यूनिटी रखा गया है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में केंद्रीय रेल मंत्री ने सूचित किया है कि जम्मू कश्मीर में किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल अपने निर्माण के अंतिम चरण में है? इसका सही जवाब ऑप्शन बी चिनाब नदी। दोस्तों आपको बता दें कि हाल ही में केंद्रीय रेल मंत्री ने ये सूचित किया है कि जम्मू और कश्मीर में जो चिनाब नदी है वहां पर विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल अपने निर्माण के अंतिम चरण में है। जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले में जो है ये बनाया जा रहा है। यह रेलवे पुल नदी तल से करीब 359 मीटर्स की ऊंचाई पर होगा और पेरिस के सुप्रसिद्ध एफिल टावर से भी 30 मीटर ऊंचा होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। पूर्वी अफ्रीकी देश केन्या ने अपने किस पड़ोसी देश के साथ समुद्री सीमा विवाद पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की कार्यवाही में भाग लेने से इनकार कर दिया है? इसका सही जवाब ऑप्शन ए सोमालिया। दोस्तों आपको बता दें पूर्वी अफ्रीकी देश केन्या ने अपने पड़ोसी देश सोमालिया के साथ समुद्री सीमा विवाद पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि आईसीजे की कार्यवाही में भाग लेने से इनकार कर दिया है। सोमालिया और केन्या के बीच हिंद महासागर में समुद्री सीमा के परिसीमन को लेकर विवाद रहा है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना वर्ष 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर द्वारा की गई और इसने अप्रैल 1946 में काम करना शुरू किया। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने हाल ही में किस बैंक पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी एसबीआई। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय रिजर्व बैंक ने देश के सबसे बड़े bank State Bank of India यानी कि एसबीआई पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ये जुर्माना बैंक नियमन कानून के उल्लंघन करने के चलते लगाया गया है।
आरबीआई का ये कहना है कि जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है उसके जो बैंक कर्मचारियों को जो भुगतान करते समय जारी निर्देशों का पालन नहीं किया, जिसके चलते उस पर यह जुर्माना लगाया जा रहा है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो दोस्तों वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा, रूस और निम्न में से किस देश के जो, जो है वो चंद्र अनुसंधान स्टेशन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इसका सही जवाब है चीन। तो आप में से बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया। आपको बता दें रूस और चीन ने चंद्र अनुसंधान स्टेशन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये दो देश हो गए, रूस हो गया और ये चीन हो गया। अंतर्राष्ट्रीय चंद्र विज्ञान स्टेशन अनुसंधान और प्रयोगात्मक सुविधाओं का एक परिसर होगा जो चंद्रमा की सतह पर या फिर इसकी कक्षा में बनाया जाएगा। इस परिसर का जो बहुउद्देशीय और बहुविषयक अनुसंधान कार्य करने के लिए निर्मित किया जाएगा और चीन और रूस इस परियोजना पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को भी बढ़ावा देंगे। अब दोस्तों एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। सवाल है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 16 मार्च 2021 को भारत और किस देश के बीच खेल और युवा मामलों में सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर अपनी स्वीकृति दे दी है? इसका सही जवाब आपको बताना है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर, और आपके ऑप्शंस हैं नेपाल, मालदीव, चीन और रूस। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।